अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल JK STUDY MATERIALS में। Jkbose 2023-24 सेशन जितने भी 10th, 11th, 12th class के रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स को कुछ डाउट्स हैं, वो डाउट मैं आपके क्लियर करूँगा। एक तो यहाँ पर जैसे कि बहुत से इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जिसमें Golden Test पर स्टूडेंट्स को फेल करते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कंटिन्यू अपने इंस्टीट्यूट जाते हैं, उनकी अटेंडेंस बराबर होती है एंड पढ़ते भी अच्छे हैं, बट Golden Test को सीरियस नहीं लेते, उसको फेल करके फिर स्टूडेंट्स को फॉर्म फिल नहीं करते, तो इनका क्या होगा। या फिर बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने Renewal Registration रिटर्न फॉर्म है वो फिल ही नहीं किया, उनको मिस हो गया। या फिर स्कूल वाले जो हैं वो स्टूडेंट्स को फॉर्म फिल करने नहीं देते, जैसा कि कुछ मेडिकल के स्टूडेंट्स होते हैं वो पहले अपना स्टडी जो है किसी कोचिंग सेंटर में करते हैं ताकि यहाँ पर नीट के लिए भी अच्छे से प्रिपेयर हो सके। उनके स्कूल में वैसी फैसिलिटी नहीं होती कि अच्छे से वो पढ़ पाएँ, तो वो कोचिंग सेंटर्स में पढ़ते हैं। तो जब वो अपने इंस्टीट्यूट में आते हैं तो वहाँ पर फॉर्म फिल नहीं करने देते कि आपकी यहाँ पर अटेंडेंस जो है वो ठीक नहीं है, Shortage निकालते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ डाउट्स हैं, वो डाउट्स मैं आपके यहाँ पे क्लियर करूँगा।
तो यहाँ पर जितने भी CBSE के 10th और 12th class के स्टूडेंट्स हैं,
तो आपके जो एग्ज़ाम को कम ही टाइम बचा है, तो आप अगर अपने एग्ज़ाम को पास करना चाहते हो अच्छे मार्क्स लेकर, EDUCAZONE के सैंपल पेपर से स्टडी करके अच्छे मार्क्स ला सकते हो। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ से आप EDUCAZONE के सैंपल पेपर यूज़ कर सकते हो, जो फुली न्यू सिलेबस है उसी के हिसाब से हैं। ज़ून की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, FLIPKART से आप ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन मिल रहे हैं तो आप ऑफलाइन ले सकते हैं। तो इनके जो हैं वो सबसे बेस्ट सैंपल पेपर रहने वाले हैं, तो आप उनके हिसाब से अपनी स्टडी जो कर सकते हो। सबसे पहले हम बात करते हैं Golden Test की। चाहे कोई भी आपकी क्लास है, 10th है, 11th है, 12th है, तो अगर आपके इंस्टीट्यूट वाले आपको Golden Test ले रहे हैं या Golden Test में फेल कर रहे हैं, तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताता हूँ। तो आपको जो भी Golden Test या जो भी कुछ चीज़ है, अगर आप यहाँ पर 10th class के स्टूडेंट्स हैं, आपके एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट तो 13 यहाँ पर है, 13 दिसंबर। अगर आप 11th class के स्टूडेंट्स या 12th class के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए 16 दिसंबर लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की। तो यहाँ पर अगर आपको Golden Test में फेल रखा जाता है तो आप कोशिश करो, जो भी यहाँ पर स्टूडेंट्स हो, आप कोशिश करो अपने इंस्टीट्यूट वालों को बोलो कुछ ना कुछ करके, ताकि वो आपको किसी हाल में आपको फॉर्म फिल करने दें। Golden Test के हिसाब से आपको यहाँ पर फेल ना करें, क्योंकि हर इंस्टीट्यूट चाहता है कि हमारे बच्चे जो हैं वो यहाँ पर अच्छे पास हों, या फिर जितने बच्चे हैं वो पास हों, हमारे जो रिजल्ट परसेंटेज है वो अच्छी रहे। कोई इंस्टीट्यूट ये नहीं चाहता कि अगर हमारे पास 100 स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर 50 प्लस फेल हो जाएँ, तो वहाँ पर स्कूल की भी बदनामी होती है। अगर आप जितने भी स्टूडेंट्स इनको अगर किसी ने Golden Test में फेल रखा है एंड आपका एग्जाम फॉर्म नहीं फिल कर रहे, तो आप अपने स्कूल वालों को बोलो कि हम अच्छे से मेहनत करेंगे, हम आपको लिख के देते हैं कि हम मेहनत करेंगे ताकि आपको वो रेगुलर रख सकें। क्योंकि यहाँ पर मैं आपको एक रीज़न बोलता हूँ, अगर आप यहाँ पर रेगुलर रहोगे एंड अगर आपका वीक भी है कोई सब्जेक्ट, खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा ना हो, अगर आपको रेगुलर में कोई बैक लगा जाता है, आप रेगुलर हो बैक लगा जाता है, तो आप फिर भी फॉर एग्जाम्पल आप 11th में हो, आप फिर भी 12th में एडमिशन ले सकते हो।
एंड फिर आपको अक्टूबर में जाके प्राइवेट के एग्ज़ाम होंगे, अगर वो पास हो गया तो आपका ट्वेल्थ भी हो गया, समझो क्लियर, कोई मसला नहीं है, फिर आप रेगुलर एग्जाम ट्वेल्थ के भी दे पाओगे। अगर आपको प्राइवेट रख दिया तो प्राइवेट में ये पहला नुकसान है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो जाके होगा अगस्त में। अब अगस्त में आपका एग्ज़ाम होगा अगस्त 2024 में, खुदा ना खास्ता वहाँ पर आपको कुछ फेल हो गया, फिर आपको नेक्स्ट अगस्त 2025 में एग्ज़ाम होगा, तो इसलिए आपको प्रॉब्लम होगी। आप यहाँ पर गुस्से के बिना, किसी टेंशन के बिना अब उनको यहाँ पर ये बोलो कि हमें यहाँ पर आप Golden Test में पास कर दो ताकि हम अपना फॉर्म फिल कर सकें। तो ये जैसा कि मैंने आपको बोला 10th class के 13 दिसंबर से पहले, 11th 12th के 16 दिसंबर से पहले पहले अपना फॉर्म फिल करवा दें। बट जिनको यहाँ पर प्रीवियस क्लास में बैकलॉग है वो मैंने आपको पहले ही बोला है, आप फॉर्म नहीं फिल कर पाओगे, आपके लिए अलग से लिंक ओपन हो जाएगी। अगर जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने Renewal Registration फॉर्म नहीं भरा है, जिनको मिस हो गया है, देखो मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ, आपके फ़ायदे के लिए वीडियो बनाता हूँ, कोई मैं बिना मकसद की वीडियो नहीं बनाता। तो जब Renewal Registration की डेट निकली थी, मैंने वीडियो बनाया था कि आपके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपने ये भरना है। जिन स्टूडेंट्स ने Renewal Registration का फॉर्म भरा है वही एग्जाम फॉर्म भर सकता है, अदरवाइज वो एग्जाम फॉर्म नहीं भर सकता, बट प्राइवेट स्टूडेंट्स को छोड़कर, क्योंकि प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए अलग से लिंक ओपन हो जाएगी जब उनका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। तो अब जिनको यहाँ पर भी Renewal Registration अगर मिस हो गया है तो आप वो भी कोशिश करो अपने इंस्टीट्यूट में ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन दो ताकि कुछ ना कुछ डेट एक्सटेंड हो सके, ताकि आपका ईयर भी वेस्ट ना हो। तो आप अपने यहाँ पर इंस्टीट्यूट में जाओ एंड वहाँ पर उनको एप्लीकेशन लिखो, वो आगे अगर jkbose में आगे प्रोसेस करवाएंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, तो आपके लिए लिंक थोड़ा कुछ टाइम के लिए ओपन हो सकती है एग्ज़ाम फॉर्म से पहले पहले। तो जिनको भी एग्ज़ाम या Renewal Registration फॉर्म की जो डेट है वो मिस हो गई है। अब नेक्स्ट चीज़, बहुत से स्कूल ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों को फॉर्म नहीं फिल करने देते अगर वो Golden Test भी पास कर दें। रीज़न क्या होता है? रीज़न होता है कि वो यहाँ पर अटेंडेंस जो उनकी खास नहीं होती, उनकी Shortage निकालते हैं। अब इसमें ये स्टूडेंट कौन होते हैं? देखो आपके जो बहुत से स्कूल्स हैं वहाँ पर अच्छी स्टडी नहीं होती, बहुत से इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जहाँ पे अच्छी स्टडी नहीं होती। तो स्टूडेंट क्या करते हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, दूर जाते हैं, वहाँ पर चाहे मतलब जो कोई दूर दराज का लड़का है या लड़की है, वो अब श्रीनगर गया या श्रीनगर गई वहाँ पर स्टडी के लिए, अगर वो वहाँ पर कोचिंग कर रहे हैं, वो 11th की कोचिंग कर रहे हैं, तो उसका उनको अच्छा बेनिफिट मिलता है एज़ कम्पेयर टू वो अगर स्कूल में पढ़ेंगे। स्कूल में उनका अच्छा स्टाफ नहीं है या अच्छे से हो नहीं पा रहा, इतना टाइम उनको नहीं मिलता, तो यहाँ पर आपके स्कूल वाले आपकी Shortage निकालते हैं अगर, तो आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखना। फर्स्ट चीज़ ये कि आप देखो कि आपके इंस्टीट्यूट में परमानेंट स्टाफ कितना है। अगर आपको जो सब्जेक्ट्स हैं उनके परमानेंट स्टाफ नहीं है, या फिर आपके जो स्टाफ हैं वो आपको प्रॉपर तरीके से उस तरीके से पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाता, तो आप अपने जो टीचर्स हैं या अपने प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करो, प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करो कि हमारी Shortage निकली है वो हमारे फ़ायदे के लिए निकली है, क्योंकि हम स्टडी कर रहे थे, हम बेकार घूम नहीं रहे थे, हम कोई बिजनेस नहीं चला रहे थे, हम स्टडी कर रहे थे किसी इंस्टीट्यूट में जाकर, ताकि हमारा टाइम जो है वो बाद में वेस्ट ना हो, क्योंकि हमें उस तरीके से यहाँ पर नहीं पढ़ पाते जैसा हमने मतलब श्रीनगर में जाके या किसी और जगह जाके स्टडी की है। तो आप उनको भी मोटिवेट करो, अपनी फैमिली को साथ लेके जाओ, कोशिश करो उनको मोटिवेट मोटिवेट अच्छे से कर पाओ ताकि आपका फॉर्म जो है वो भी एक्सेप्ट कर सकें। अदरवाइज़ यहाँ पर ये गवर्नमेंट रूल्स हैं कि आपकी जो Shortage है वो नहीं होनी चाहिए, 75% तक तो अटेंडेंस होनी चाहिए, एंड अगर आपका इंस्टीट्यूट Golden Test ले रहा है उसमें आप पास होने चाहिए। तो ये कुछ रूल्स हैं।
अब इनमें तो आपको कोई इनकार कर नहीं सकता, बट आप खुद मोटिवेट करो, आप जाके झगड़ा नहीं करना है, गुस्सा नहीं करना है, अच्छे से उनको मोटिवेट करो ताकि आपका फॉर्म जो है वो फिल कर सकें, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए बाद में। क्योंकि एक बार अगर इस टाइम कोई प्राइवेट रहा तो उसका पूरा ईयर वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखना।